Hello friends, welcome to SolidWorks 2019। आज हम लोग देखेंगे कि मोल्ड कैसे बनाते हैं। जो प्लास्टिक डाई मोल्ड होता है उसको हम लोग बनाते कैसे हैं, कैसा उसका mold design करते हैं, आज उसका हम लोग डिटेल्स जानेंगे। तो एक सिंपल सा मैं आज ग्लास लेता हूँ फ्रेंड, उस ग्लास का हम लोग mold design करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं फ्रेंड, फाइल देन न्यू, और इसके बाद आपको पार्ट पे डबल क्लिक करना है। ये देखिए विंडो ओपन हो रहा है मेरा। सबसे पहले हम लोग मिलीमीटर में काम करेंगे तो यूनिट को सेट कर लेते हैं। इसके बाद फ्रंट को प्लेन को मैंने शो कर लिया। यहाँ फ्रंट प्लेन का बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए मैं एक ग्लास पहले बना लेता हूँ, सिंपल सा एक ग्लास बनाएंगे फ्रेंड। यहाँ वर्टिकल और इन्फिनाइट मैंने ले लिया और यहाँ पे एक मैं सिंपल सा एक ग्लास बनाता हूँ। कुछ ऐसा ही रहता है फ्रेंड ग्लास। देखिए लाइन कमांड के हेल्प से अब डायमेंशन मैं देता हूँ। जो ग्लास का डायमीटर है वो आपका 75 का रहेगा, डिवाइड बाई 2, क्योंकि रिवॉल्व कमांड का यूज़ करेंगे तो हम लोग हाफ रेडियस लेते हैं। और यहाँ पे मैं लेता हूँ 28 डिवाइड बाई 2, सॉरी 28। ये हाइट मैं ले लेता हूँ 4 एम एम सफिशियंट है। ये वैल्यू मैं ले लेता हूँ 3 एम एम। ये वैल्यू मैं 25 कर लेता हूँ, 25 की जगह 24, क्योंकि पीस निकलने में आसानी रहेगा। और क्या बचा इसका हाइट, ग्लास का हाइट, ग्लास का हाइट डिग्री में है, मीन्स ये मेरा लाइन स्ट्रेट नहीं है। ये देखो ये लाइन स्ट्रेट नहीं है, इसको हम लोग पहले स्ट्रेट करेंगे। इस पर क्लिक करके रिलेशन हॉरिजॉन्टल कर देंगे। अब मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ दिस टू, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना चाहिए मुझे, हंड्रेड, हंड्रेड का ग्लास है। मैं इसको रिवॉल्व कमांड यूज करता हूँ और ये देखिए ये मेरा रिवॉल्व कमांड से ग्लास बन गया है। अब मुझे कितना थिकनेस चाहिए, मैं सेल कमांड का यूज़ करता हूँ और यहाँ से मैं पॉइंट एट का थिकनेस चाहिए, पॉइंट एट, पॉइंट एट का मैंने थिकनेस लिया और यहाँ से मैंने प्लेन को हाइड कर लिया। ये मेरा एक सिंपल सा ग्लास है फ्रेंड। हम लोग इसके ऊपर आज इसका mold design करेंगे। ये देखिए ग्लास के अंदर किस स्टेप बना हुआ है, इस स्टेप को हम लोग नहीं यूज़ करते हैं, तो राइट क्लिक करके यहाँ से आप इट्स ओके नो प्रॉब्लम, या तो आप यहाँ से सेल कमांड को यूज़ न करके रिवॉल्व कट का कमांड का यूज़ करिए, वो बेटर रहेगा फ्रेंड। देखिए इसी प्लेन पे मैंने स्केच बनाया था, यहाँ से मैं शो कर लेता हूँ। शो स्केच, स्केच देखिए हाईलाइट हो रहा है। ऑफसेट, ऑफसेट कमांड का मैंने सेलेक्ट किया, रिवर्स डायरेक्शन में पॉइंट एट, पॉइंट एट की जगह पॉइंट सेवन कर दो। अगर आपका वॉल पॉइंट एट है तो पॉइंट सेवन रखिए, क्योंकि डाई को पॉलिश करने में भी आपका कुछ मटेरियल जाता है, तो इसके लिए हम लोग कुछ, क्योंकि इस जो डाई मोल्ड का मेन कंसेप्ट है फ्रेंड, वो वेट, वेट हम लोग कितना मिनिमाइज कर सकते हैं, वो पूरा खेल, पूरा खेल जो रहता है वो वेट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे एक किलो में पचास ग्लास निकलता है, अगर वेट ज़्यादा रहेगा तो एक किलो में पचास ग्लास नहीं निकलेगा। तो सब वेट का ही खेल होता है फ्रेंड। तो वेट के ऊपर ज़्यादा आप फोकस करिएगा कि वेट हम लोग कहाँ से रिड्यूस कर सकते हैं। जितना ज़्यादा वेट रिड्यूस होएगा उतना ज़्यादा नंबर्स ऑफ क्वांटिटी, आपके प्रोडक्ट का जो क्वांटिटी रहता है, नंबर्स ऑफ आइटम, वो बढ़ेगा, तो आपका जो कॉस्ट रहेगा वो आपका कॉस्ट बहुत डाउन होगा। तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि वेट, कम से कम वेट में मेरा प्रोडक्ट रेडी हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड, ये एक मेरा सिंपल सा ग्लास है। देखिए फ्रेंड कौन सा मटेरियल है ये, मैं पीपी मटेरियल अप्लाई करता हूँ, एडिट मटेरियल।
प्लास्टिक, प्लास्टिक का ऑप्शन देखिए, ये रहा प्लास्टिक। अब मेरा कौन सा है, पीपी कोपॉलीमर, मैंने इसको अप्लाई कर दिया, अप्लाई क्लोज। ये देखिए मटेरियल मैंने अप्लाई कर दिया। इसका वेट कितना है यहाँ से हम लोग देख सकते हैं फ्रेंड। मटेरियल अप्लाई करने के बाद इस ग्लास का वेट आएगा 15 ग्राम्स, 15.98 मतलब 16 ग्राम, जो कि एक 16 ग्राम ज़्यादा वेट है फ्रेंड। तो इसको हम लोग थोड़ा वेट और कम करेंगे, डिज़ाइन में कुछ चेंज करते हैं। डिज़ाइन में चेंज करने के लिए हम लोग इसका जो ये है, ये इसको अगर हम लोग 2 कर दें और इसको 25 या 25.5, तो वेट पे फ़र्क पड़ेगा फ्रेंड। ये देखिए आपको 15.28 ग्राम्स। अब ठीक है फ्रेंड, अब इसको हम लोग सेव करेंगे। कंट्रोल एस से मैं सेव करता हूँ। देखिए ये मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया और mold, इसको मैंने पार्ट नंबर ग्लास दिया, ग्लास, और सेव किया फ्रेंड। मैं कुछ कलर दे देता हूँ इसको। ये देखिए मैं कलर देता हूँ, यहाँ से मैंने कलर दे दिया फ्रेंड। और ये देखिए मैं कलर में भी एडिट कर सकता हूँ, जैसे इल्यूमिनेशन में इधर जाके नंबर्स ऑफ रिफ्लेक्शन और बढ़ा सकते हैं। इधर से देखिए नंबर्स ऑफ रिफ्लेक्शन यहाँ पे है फ्रेंड, इसको हम लोग बहुत बढ़ा सकते हैं। और ट्रांसपेरेंटी अमाउंट नहीं, इल्यूमिनेट को बढ़ा सकते हैं। इधर देखिए मैंने बढ़ा दिया और ओके कर दिया। अब ये मेरा एक ग्लास रेडी है mold बनने के लिए। तो बहुत सिंपल है फ्रेंड। देखिए mold कैसे बनाते हैं इसका, मैं वो स्टार्ट करता हूँ। फाइल न्यू, आप असेंबली में जाओ। सिंपल तरीका बताऊंगा फ्रेंड, जो बहुत सबको आसानी से आ जाएगा। Mold बनाने में कोई, कोई भी इशू नहीं आएगा mold design करने में।
ये देखिए मैं आ गया एक असेंबली में, इंसर्ट कंपोनेंट, मैं ग्लास को लिया और ये चार CAVITY का ग्लास बनाना है फ्रेंड। मैंने इसको क्या किया, फ्लॉट, फ्लॉट मतलब फिक्स, पहले फिक्स था अभी फिक्स नहीं रहेगा। अब हम इसको अपने हिसाब से मेट कराएंगे कि मुझे कहाँ चाहिए। ये देखिए मैंने मेट करा दिया, अब वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया है मेरा आर्टिकल। अब मैं इसका चार CAVITY का रहेगा तो नंबर्स ऑफ लीनियर पैटर्न आपको टू डी में और थ्री डी में भी बताया था, उसका मैंने, मैं उसका पैटर्न कर लूँगा। नंबर्स ऑफ आइटम यहाँ से डिस्टेंस बढ़ा लीजिए 210, सेलेक्ट कंपोनेंट करिए, सॉरी कुछ एरर है। ये देखिए मुझे इस डायरेक्शन में चाहिए कंपोनेंट पैटर्न, इसको पैटर्न करना है, सेलेक्ट किया, numbers of item two item, gap between two items. Friend जो मेरा ओडी है, ये ओडी कितना है कि 75, और दोनों के बीच में जो गैप होना चाहिए फ्रेंड वो मिनिमम 30 एम एम होना चाहिए, क्योंकि इसका जो पंच आएगा, पंच आएगा, स्प्लिट प्लेट आएगा, तो मिनिमम गैप हम लोग 30 रखेंगे, 45 सफिशिएंट है फ्रेंड, 30 मिनिमम रखेंगे, उससे नीचे रहेगा तो मेरा आर्टिकल परफेक्ट नहीं बन पाएगा, जो mold रहेगा वो परफेक्ट नहीं हो पाएगा। और उतना भी ज़्यादा नहीं यूज़ करना है फ्रेंड, ताकि ये देखिए मैंने दो किया, दो सौ बीस, दो सौ बीस की जगह 210 यूज़ करेंगे हम लोग। ये देखिए चार CAVITY का हम लोग mold बनाने वाले हैं। ये मैंने चार ग्लास ले लिया with help of linear pattern, and अब मैं न्यू पार्ट पे क्लिक करूंगा और इसके फेस पे, इस पे क्लिक करके न्यू पार्ट बनाऊंगा। एक रेक्टेंगल लिया, जो प्लेट का साइज रहेगा फ्रेंड, वो प्लेट का साइज हम लोग यहाँ पे देंगे। देखिए समझिए, ये आपका प्लेट का साइज 320 और दिस प्लेट का साइज 320।
और आपका अब थिकनेस एक्सट्रूड कमांड का यूज़ करेंगे और यहाँ से आपका थिकनेस 120, 150, 130, 130 सफिशिएंट है फ्रेंड। अब मैं इंसर्ट पे जाऊंगा, इंसर्ट CAVITY और चारों ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा। एक ये है, ये, ये और ये, मेरा चारों सेलेक्टेड होना चाहिए फ्रेंड। और यहाँ से ओके करूँगा और यहाँ से सिंगल बॉडी को फर्स्ट वाले को सेलेक्ट करूँगा, बाकी ये अनवांटेड है, ये चाहिए नहीं, तो अपने आप CAVITY बन जाएगा। उससे पहला एक इम्पोर्टेंट फ्रेंड मैं मिस कर गया, ये ग्लास है, ग्लास का श्रिंकेज वैल्यू है, जो श्रिंकेज ऐड करना है। एक्चुअली प्लास्टिक में क्या होता है, जब भी हीट रहता है फ्रेंड तो वो उसका डाया ज़्यादा रहता है, और जब भी वो ठंडा होएगा तो वो थोड़ा सिकुड़ता है, तो उसको हम लोग श्रिंकेज वैल्यू बोलते हैं। तो श्रिंकेज वैल्यू कहाँ से देते हैं फ्रेंड, स्केल कमांड है, आपको डायरेक्ट स्केल कमांड है, mold आपको दिख नहीं रहा है इधर फ्रेंड, तो हम लोग देखेंगे स्केल कमांड कहाँ पे है। फीचर्स में जाइए आप और यहाँ से आपको स्केल कमांड मिलेगा, ये रहा। ये मटेरियल पीपी है, तो 100 जैसे फ्रेंड 100 है, 100 में ये क्या रहेगा, दो एम एम मिनिमम और two point eight, two point five maximum. मतलब अगर 100 एम एम है तो एक सौ दो एम एम, एक सौ तीन, एक सौ दो पॉइंट फाइव, एक सौ दो पॉइंट पाँच रहेगा। तो प्लस, प्लस zero point zero zero two five और मैं ओके कर देता हूँ। ये देखिए मेरा 75, एक ही जीरो रहेगा, 100 में रहता है फ्रेंड। और ये देखिए अभी आपका वैल्यू बढ़ेगा, तो मतलब 100 में दो एम एम पी पी का, पी पी का मैं श्रिंकेज वैल्यू बता रहा हूँ फ्रेंड, 100 में 2.2 से 2.5 तक। अब मैं स्केच यहाँ से बाहर आ जाता हूँ। ये देखिए मेरा CAVITY रेडी हो गया। मैं इसमें राइट क्लिक करके सेव, इसका नाम दे दूंगा CAVITY, CAVITY प्लेट।
अब मैं इसमें कुछ गाइड दे दूँगा फ्रेंड, ताकि मेरा आर्टिकल सेंटर में रहे। गाइड देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फ्लैश आता है फ्रेंड। तो मैं एडिट पार्ट्स में जाता हूँ, पहले mold को सेव करूँगा। ये देखिए मैंने सेव किया glass mold. देखिए glass mold मैंने सेव कर दिया। अब मैं एडिट करता हूँ और इसका मैं सेंटर लूँगा यहाँ से यहाँ तक, और मैं ये देखिए गाइड बनाऊँगा। ये 220, ये 220, 220 क्या बहुत पास दिख रहा है तो 225 कर लेंगे फ्रेंड, या 230 कर लेंगे। 230 बाई 230। और यहाँ से हम लोग एक्सट्रूड कट पे जाएंगे, या तो स्केच पे फीचर्स पे जाके कॉर्नर रेडियस रहेगा फ्रेंड, रेडियस करना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए एक्सट्रूड कट 15 एम एम का गाइड बहुत है फ्रेंड, या बीस अठारह एम एम का गाइड दे दीजिए, या 20 एम एम का, 20 एम एम का ड्रॉप करिए। यहाँ से कुछ डिग्री दे दीजिए, तो 5 का डिग्री, क्योंकि मेल फीमेल होना चाहिए friend. Fillet outside, outside drop, और ये देखिए मेरा जो डिग्री है वो आउटसाइड होना चाहिए, इनसाइड नहीं। तो ये देखिए ये मेरा गाइड हो गया। मैं इस फेस पे फिलेट का यूज करूँगा इसका यहाँ पे, और यहाँ से रेडियस 2 एम एम दे देंगे, ताकि जब भी इसका पंच एंट्री करे स्प्लिट तो यहाँ से कट ना लगे, जिसको हम लोग बोलते हैं मार लग गया, तो मार ना लगे, इजीली अंदर घुस जाए। अब आता है friend guide pin. Guide pin को मैं गाइड पिन बनाने जा रहा हूँ। गाइड पिन का बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड इसमें डाई mold में।
गाइड और गाइड पिन, क्योंकि जो डाई आउट रहता है फ्रेंड वो गाइड पिन के वजह से ही आउट होता है, इसके लिए गाइड पिन हम लोग अच्छा हैवी देंगे। ये समझो मैंने थर्टी का कर दिया, सॉरी ट्वेंटी हो गया, थर्टी का मैं देता हूँ। यहाँ से यहाँ पे बत्तीस एम एम, यहाँ से यहाँ बत्तीस एम एम, और मिरर कमांड यूज करूँगा मैं, चारों साइड इसको मिरर कर दूँगा। Mirror then about to this mirror. यहाँ से मैं थ्रो ऑल करता हूँ और थ्रो ऑल करके ये गाइड पिन का होल मैंने कर दिया। दूसरा इसमें क्या करेंगे फ्रेंड, दूसरा गाइड पिन का कॉलर। आर्टिकल हमेशा सेंटर में रहेगा फ्रेंड, तो कभी भी कभी भी आउट नहीं होगा। अगर आपका आर्टिकल सेंटर में नहीं है तो mold आउट हो जाता है। कटिंग में भी जो प्रोग्रामर रहता है वहाँ पे भी मिस्टेक हो सकता है। कभी भी आप आर्टिकल हमेशा सेंटर में बनाइए, सबके लिए इजी रहेगा, आपके लिए भी प्रोग्रामर के लिए भी। ये देखिए मैं थर्टी टू का नहीं थर्टी एट का मैं बुश के लिए दस एम एम डीप में आपको गाइड के लिए मैं दे देता हूँ। ये देखिए मिरर, ये कमांड, ये कमांड, यहाँ पे मिरर, और मैंने दस एम एम का कॉलर दे दिया। ये देखिए ये दस एम एम का कॉलर हो गया फ्रेंड। ये मैं cavity प्लेट रेडी कर रहा हूँ। cavity रेडी हो जाएगा तो आसानी से सब प्लेट रेडी हो जाता है। देखिए ये मेरा आर्टिकल है। अब मैं रनर, रनर के लिए फ्रेंड बैक साइड से ये देखिए मैं बैक साइड रनर बनाऊंगा। सेंटर से दो एम एम आगे तक फ्रेंड होना चाहिए। बैक साइड में रनर बना रहा हूँ फ्रेंड, सेंटर से दो एम एम आगे तक मैं आगे तक लेके बनाऊंगा। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दो एम एम या तीन एम एम आगे तक रहना चाहिए। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस तीन एम एम आगे तक रहना चाहिए। अब कंट्रोल के साथ मैं कोलिनियर कर लूँगा फ्रेंड। कोलिनियर कर लिया मैं। अब मैंने आपको स्वैप कमांड बताया है, स्वैप कमांड में जाके स्वैप कट हम लोग इसमें तीन एम एम छः एम एम टाया का डालेंगे रनर। और देखिए इसको मिरर कमांड से हम लोग मिरर यूज कर लेंगे। इसके लिए फ्रेंड आर्टिकल हमेशा सेंटर में रहना चाहिए, तो मिरर कमांड हम लोग इजीली कर सकते हैं। ये देखिए मैं एक प्लेन जनरेट कर रहा हूँ और यहाँ से मिरर कमांड पे गया, प्लेन को सेलेक्ट किया और मिरर किया। ये देखिए, और यहाँ पे मैं लास्ट में रेडियस का यूज़ करूँगा 2.99, this select and ये इसको सेलेक्ट करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। ये देखिए ये रेडियस हो गया। इसका सेंटर पॉइंट भी दे देंगे क्योंकि यहाँ पे स्पार्किंग करना होगा फ्रेंड, तो स्पार्किंग के लिए सेंटर पॉइंट दे देंगे जो हमारा ग्लास का सेंटर पॉइंट होगा। ये देखिए मेरे ग्लास का सेंटर पॉइंट क्या है, ये है, ये ग्लास का सेंटर पॉइंट क्या है, ये ऑटोमेटिक हाईलाइट हो रहा है फ्रेंड। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक स्पॉटिंग दे देंगे। ये देखिए मैंने एक सेंटर लाइन दिया, यहाँ से कट करेंगे, इनसाइड साइड कट कर देंगे फ्रेंड और ड्राफ्ट कर देंगे। केवल स्पॉटिंग चाहिए। ये प्रोग्रामर भी बहुत आसानी से कर सकते हैं फ्रेंड। देखिए ये मेरा रनर हो गया, ये पूरा ग्लास तक जाएगा इस पार्किंग के थ्रू। अब हम इसका आगे का बनाता हूँ स्प्लिट प्लेट फ्रेंड। अब स्प्लिट प्लेट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको बताता हूँ। मैंने यहाँ से गाइड कितना लिया है वो एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ से यहाँ का गाइड ट्वेंटी एम एम, तो स्प्लिट आपका एक एम एम दो एम एम कम ही रहना चाहिए। यहाँ से यहाँ तक का गैप एक एम एम कम ही रहना चाहिए या दो एम एम, क्योंकि सबसे ये फेस टच होना चाहिए। जब ये प्लास्टिक आएगा तो यहाँ पे फ्लैश नहीं आने के लिए। तो नेक्स्ट प्लेट लेते हैं फ्रेंड। ये देखिए मैंने न्यू प्लेट लिया। इस CAVITY को मैंने जो फर्स्ट स्केच है उसको मैं सेलेक्ट करूँगा। ये लास्ट का इस, ये देखिए फर्स्ट ये है और यहाँ से मैं कन्वर्ट इंटीज करूँगा। कन्वर्ट कर लिया। Split plate stripper, stripper plate मैं बना रहा हूँ और यहाँ से थिकनेस अठारह एम एम दिस साइड और दिस साइड समझो तीस का मेरा प्लेट है फ्रेंड, अठारह माइनस थर्टी माइनस माइनस ट्वेल्व, अठारह दूना छत्तीस प्लस चालीस का प्लेट है फ्रेंड।
बाईस चालीस। देखिए, ये देखिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे मैं इंसर्ट में गया, फीचर्स में गया, इसको हम लोग माइनस करेंगे, CAVITY को CAVITY लिया और माइनस कर दिया। तो इसमें बेनिफिट क्या होगा फ्रेंड, ये देखो आप, ये अपने आप आपका बन जाएगा CAVITY में। अब यहाँ से हम लोग पॉइंट फाइव वाल का पॉइंट थ्री एम एम लेके रिवॉल्व कट करा के मिरर कर देंगे, या ऑफसेट करके भी मिरर कर सकते हैं फ्रेंड। मैं सेक्शन व्यू लेता हूँ, इसमें आपको प्रॉपर समझ में आएगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये देखिए, अभी ये ये जो मेरा कट है यहाँ से इसके हाफ से जाना चाहिए ताकि स्प्लिट आए तो मेरा पीस निकलना चाहिए। एक करेंगे, बाकी मिरर कर देंगे फ्रेंड। मैं एक करने जा रहा हूँ, स्केच, यहाँ से आप एक सेंटर लाइन ले लीजिए। एक छोटा सा मिस्टेक हो गया फ्रेंड, मैं आपको बताता हूँ क्या है। जब भी आप CAVITY ले रहे हैं तो विथ आर्टिकल के साथ भी लीजिए, क्योंकि आर्टिकल भी आपका माइनस होना चाहिए। ये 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 और ये आपका ये आर्टिकल माइनस हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा कैसा दिखेगा। वन सेकेंड फ्रेंड, हाँ सेक्शन व्यू लिया मैं।
ये देखिए, ये मेरा इस पॉइंट से पॉइंट फाइव, इसके पॉइंट फाइव डाया या पॉइंट थ्री बड़ा होना चाहिए। बड़ा होके हम लोग डिग्री पे कट कर देंगे तो वो पंच मेरा बन के आएगा वैसा। तो मैं एक दो तरीके है, एक रिवॉल्व कट कराएंगे, एक डायरेक्ट में। देखिए एक डायरेक्ट बताता हूँ आपको। इसको सेलेक्ट करिए, इसको ऑफसेट करिए point two five, point two five outside, outside, और यहाँ से आप एक्सट्रूड कट करिए, यहाँ से डिग्री ले लीजिए पाँच का डिग्री आउटसाइड। ये देखिए ऐसा कट हो जाएगा। मिरर कमांड आप जानते ही हैं, हम लोग मिरर करके चारों साइड, चार cavity का है तो चारों साइड हम लोग मिरर करके ले लेंगे फ्रेंड। ये देखिए, सॉरी, ये देखिए मैंने चार प्लेन लिया, इसको मैं मिरर कर रहा हूँ। This about option पूछेगा वो, फर्स्ट बॉडी सेलेक्ट करिए, कट हो जाएगा। फिर इसको मिरर करिए और यहाँ से ओके करिए। ये देखिए इस प्लेन को हाइड करिए, इस प्लेन को हाइड करिए। ये मेरा स्टीपर प्लेट रेडी हो गया फ्रेंड। अब बस गाइड पिन देना है। ये देखिए, और मैं इसको एडिट करता हूँ, एडिट पार्ट, गाइड पिन मैं बनाता हूँ। ये देखिए cavity में जाएंगे, स्केच को सेलेक्ट करेंगे, ये स्केच है, कन्वर्ट इन टीच करेंगे और सीधा कट करेंगे। ये देखिए आपको नया स्केच करने का ज़रूरत नहीं, ये बहुत ज़बरदस्त फीचर है फ्रेंड। ये देखिए नेक्स्ट मैं कॉलर का बनाता हूँ, collar convert in tees ten M M deep, और ये आपका गाइड पिन और बुश का काम हो गया। ये स्टीपर प्लेट में इतना ही रहता है फ्रेंड, या रिटर्न पिन रहेगा तो रिटर्न पिन का भी हम लोग देखेंगे कैसा रिटर्न करते हैं।
अब आता है पंच प्लेट। सबसे पहले मैं चार पंच बना लेता हूँ फ्रेंड, बहुत इजी रहेगा आपके लिए फिर समझना। कन्वर्ट इन टीच करिए friend, this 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 and also this, and आप बैक साइड जाइए और इसको आप बढ़ा के ले लीजिए जहाँ तक मेरा आर्टिकल है वहाँ तक। देखिए आर्टिकल यहाँ तक है मेरा, आप यहाँ तक ले लीजिए। मैंने आर्टिकल यहाँ तक ले लिया फ्रेंड, ये देखिए ओके किया और यहाँ से इंसर्ट CAVITY, क्या ये CAVITY प्लस आर्टिकल, आर्टिकल आपका जो आर्टिकल है, मेरा आर्टिकल ग्लास है तो ग्लास को हम लोग CAVITY में पंच से माइनस करेंगे CAVITY करके, तो ग्लास मेरा माइनस हो गया। अब ये मेरा पंच रेडी हो गया। पंच के बैक साइड में हम लोग कॉलर बड़ा करके ले लेंगे, जो बैक साइड प्लेट आएगा पंच होल्डर प्लेट। ये देखिए स्केच पे गया मैं, इसको स्केच करता हूँ, ऑफसेट किया, दस एम एम नहीं फ्रेंड, आठ एम एम बहुत है, आठ एम एम बड़ा किया इसको, आठ एम एम इसको, आठ एम एम इसको, आठ एम एम इसको, और एक्सट्रूड आप दस एम एम डीप में ले लो या पंद्रह एम एम डीप ले लो। पंच लंबा है तो पंद्रह एम एम ले लो फ्रेंड, नहीं तो दस एम एम सफिशियंट है। पंद्रह की जगह आप इसमें बीस कर लो क्योंकि थोड़ा पंच लंबा है। ये देखिए अब क्या फ्रेंड, पंच में कूलिंग चाहिए और बोल्टिंग चाहिए, दो चीज़ चाहिए। तो मैं कूलिंग के लिए आपको बता देता हूँ, आप बीच में एक ड्रिल करके ले लो आप पैंतीस डाया का, यहाँ से आप चारों में ले लो, दिस दिस एंड दिस, चारों का वैल्यू इक्वल कर लो आप।
ये देखिए फीचर्स पे जाइए, एक्सट्रूड कट। अब जहाँ तक आपको कूलिंग चाहिए वहाँ तक आप कूलिंग आप डीप कर लो। थोड़ा डिग्री दे दो, थोड़ा ज़्यादा नहीं फ्रेंड, पाँच का नहीं, तीन का, दो का। ये देखिए अब साइड से ओरिंग दे दो ताकि आपका जो कूलिंग फ्यूल है या समझो वाटर है तो आपका वो बाहर नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ से मैं तीन का ओरिंग दूंगा फ्रेंड। ये देखिए ऑफसेट का भी यूज कर सकते हैं आप। पचास आपका तीन एम एम का ओरिंग है, तीन एम एम। मैं मिरर का यूज़ करता हूँ फ्रेंड। आर्टिकल सेंटर में है तो आपका मिरर बराबर रहेगा, आर्टिकल सेंटर में नहीं है तो मिरर आउट हो जाएगा। इसके लिए हमेशा आर्टिकल आप सेंटर में बनाइए, कभी भी किसी भी आर्टिकल कोई भी mold बनाइए आप आर्टिकल हमेशा सेंटर में बनाइए। देखिए मैं मिरर दिस टू दिस तीन एम एम का ओरिंग डाल रहे हैं फ्रेंड। जितने का ओरिंग रहेगा उतना अपन वैल्यू डालेंगे और डीप उतना ही डालेंगे जितना ओरिंग रहेगा। ये देखिए मैंने तीन एम एम डीप में कुछ एक का डिग्री डाल देते हैं। ये देखिए फ्रेंड ओरिंग हो गया। अब पंच का बोल्टिंग, एक पंच में बोल्टिंग का देखते हैं फ्रेंड कैसा बोल्टिंग करना है। इसका हाफ ले लीजिए। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक है, इसका हाफ। यहाँ से हाफ ले लीजिए इस पॉइंट से दिस पॉइंट, और ये देखिए मैंने हाफ लिया, एक्सट्रूड किया। यहाँ से मैंने कुछ पॉइंट लूँगा, एक दो तीन चार। इसमें एक हम लोग छोड़ देंगे फ्रेंड, क्यों? क्योंकि कूलिंग आने के लिए रास्ता चाहिए।
तो हम लोग उसके हिसाब से रास्ता छोड़ देंगे, मतलब तीन ही बोल्टिंग करेंगे। मैं अब ड्रिल टाइप की तरफ बढ़ता हूँ फ्रेंड। इधर से मैं होल विजार्ड में गया, टैप में गया, एम एट या एम टेन कितना जगह है उस जगह के हिसाब से फ्रेंड एम टेन का बैठ जाएगा मेरा आसानी से। और ये देखिए ट्वेंटी एम एम आपका जो लेंथ रहेगा वो फिफ्टीन एम एम डीप रहना चाहिए, नहीं तो पंच में जाके आपका फटेगा। ये देखिए यहाँ से मैं ट्वेंटी एम एम की जगह फिफ्टीन एम एम डीप करता हूँ। ये आपका fifteen M M deep. Numbers of holes, कितने होल्स रहेंगे एक में क्लैंपिंग के लिए फॉर दोस्तों, तो हम लोग तीन यूज तीन करेंगे। फेस को सेलेक्ट नहीं करना है, यहाँ से इस एज को सेलेक्ट करिए, नंबर्स ऑफ आइटम थ्री और ओके कर दीजिए। ऐसा सभी पंच में रहेगा फ्रेंड, हम लोग वैसा करके ले लेंगे। ये मिरर नहीं होगा फ्रेंड, एक बार मैं ट्राई करता हूँ क्योंकि ये अलग-अलग पंच है फ्रेंड, तो मिरर होने का चांस कम है, फिर भी मैं ट्राई करता हूँ। सॉलिड बॉडी है, single single. One second friend, this to this मैं ट्राई करता हूँ फ्रेंड मिरर करने का। मिरर ये देखिए इधर आ रहा है फ्रेंड, बॉडी टू मिरर। अभी इसको सेलेक्ट किया लेकिन मिरर नहीं होगा friend. Body to mirror this type ये सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो मिरर मुश्किल है फ्रेंड। ठीक, ऐसा हम लोग करके ले लेंगे, चारों में करके ले लेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा फ्रेंड जब भी हम चारों में करने जाएंगे तो।
अब पंच होल्डर बनाते हैं friend, back side punch holder रहेगा। इसी प्लेट का हम कन्वर्ट इन टीज करेंगे and back side 35 mm का पंच होल्डर बनाएंगे। 35 की जगह 40 भी ले सकते हो, 40 mm। और यहाँ से फिर वही फीचर्स में जाइए, cavity में जाइए, पंच होल्डर को सेलेक्ट करिए इसको और ओके कर दीजिए। इसको ओपन करिए, आप देखेंगे तो ऐसा बन के आएगा। इन सबको आप डिलीट कर दीजिए। Convert in tees, then convert this face also convert tees, and this face also convert in tees, and this field also convert in tees. Sorry, one side blind, one side this is a delete. मैंने इसको डिलीट किया, इसको इसको मैं कन्वर्ट इन टीज करूँगा फ्रेंड, या ऑफसेट करूँगा क्योंकि ये मेरा पंच होल्डर है। और यहाँ से मैं ऑफसेट किया 0.5 का, ये, ये और ये एक्सट्रूड कट करूँगा मैं। जो M10 का बोल्टिंग रहेगा फ्रेंड, वो बोल्टिंग उसके हिसाब से हम लोग ड्रिल मारेंगे और मेरा पंच पे टैप रहेगा। देखिए मैं मिरर करने जा रहा हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहा हूँ फ्रेंड, सबको बहुत इजी आ जाएगा mold बनाने, कोई भी बड़ा इशू नहीं है। मैं मिरर कमांड पे गया और फिर ये देखिए, अब पीछे से क्या करेंगे फ्रेंड, काउंटर जो होल्स का हेड होता है टेन एम एम का जो हेड रहेगा फ्रेंड, वो हम लोग यहाँ पे कर देंगे। जितना भी हेड रहेगा स्टैंडर्ड फ्रेंड, यहाँ पे हम लोग उस वैल्यू को डाल देंगे। मैं मिरर कर देता हूँ friend, mirror sorry circular pattern, then mirror. ये मेरा पंच होल्डर हो गया फ्रेंड। अब पंच होल्डर में गाइड पिन रहेगा। ये देखिए मैं गाइड पिन मारने जा रहा हूँ। ये गाइड पिन करवन इंटीज और एक्सट्रूड कट, यहाँ से मैं एक्सट्रूड कट करूँगा थ्रू ऑल और फिर पीछे से कॉलर, ये मैं पीछे से कॉलर कन्वर्ट इंटीज किया, टेन एम एम डीप में कॉलर दे दिया। ये देखिए मेरा तीन प्लेट रेडी हो गया, कितने कम टाइम में फ्रेंड। देखिए ये मेरा कौन सा प्लेट है, ये स्ट्रीपर बोलते हैं प्लेट को, cavity के बाद स्ट्रीपर, स्ट्रीपर, स्ट्रीपर प्लेट हो गया फ्रेंड। पंच प्लेट हो गया ये, ये देखिए पंच, पंच हो गया ये फ्रेंड, ये पंच होल्डर, पंच होल्डर हो गया फ्रेंड। एडिट कर लीजिए पंच, वन सेकेंड फ्रेंड।
ओके करिए। CAVITY रेडी हो गया, stripper ready, punch, punch holder, ये तीन इंपॉर्टेंट प्लेन प्लेट होते हैं डाई mold में फ्रेंड। अब इसके पीछे का प्लेट है फ्रेंड, पीछे का प्लेट मैं बता देता हूँ कैसा वर्क करेगा। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आप वर्क करा सकते हैं। बैक साइड रनर्स कैसे रिमूव होगा उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं फ्रेंड। बाई स्प्रिंग के ऊपर, बुश के ऊपर। ये मैंने 30 एम एम का प्लेट लिया, इसमें भी रनर रहेगा सेम जो रनर है उसी का मैं मिरर करूँगा। कौन से है, CAVITY में है फ्रेंड, CAVITY में ये देखिए स्वैप, ये कन्वर्ट इन टीज, यहाँ से स्वैप कट। एक आपने बना लिया फ्रेंड, उसका रेफरेंस बहुत जगह काम आता है। इसके लिए जो एक बनाएंगे वो बहुत सही होना चाहिए, वो, वो सही रहेगा तो आपका आगे का सब कुछ सही होगा। वो बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ये देखिए अब मैं इसका मिरर करूँगा, यहाँ से ओके करता हूँ मिरर और this face mirror, यहाँ से इसको हाइड किया। अब यहाँ पे हम लोग बुश डालेंगे फ्रेंड, जिसको हम लोग रनर बुश कहते हैं। मार्केट में इजीली मिल जाता है, 20 एम एम का, 22 एम एम का, 1 इंच का, 16 एम एम का। वो हम लोग जैसा मुझे रिक्वायरमेंट रहेगा वैसा लेके डाल देते हैं। देखिए ये मेरा बैक प्लेट हो गया। अब क्या करेंगे फ्रेंड, एक मास्टर प्लेट बनाएंगे बैक साइड इसके। मास्टर प्लेट जो मशीन में पकड़ने के लिए 20 एम एम पच्चीस एम एम बाहर रहेगा, वन साइड से, दो साइड से। ये देखिए यहाँ से 25 जैसा पंच में कूलिंग है फ्रेंड, वैसा CAVITY में भी कूलिंग रहेगा। थिकनेस 30 एम एम सफिशियंट है। यहाँ पे जो रनर बुश है उसके लिए फ्रेंड जगह चाहिए एटलीस्ट, ये देखिए 30 एम एम, यहाँ से आप 30 ले लीजिए डाया या 33 ले लीजिए, 33, और एक्सट्रूड कट करिए 30 20 डिग्री आउटसाइड, या डिग्री और बढ़ा दीजिए आप 30 डिग्री कर लीजिए। ये देखिए ऐसा आपका ये बुश के लिए हो गया फ्रेंड। अब कैसा मूवमेंट करेगा डाई, इसके ऊपर मैं liner, injector plate, injector pin और ये देखिए मैं लाइनर देता हूँ। ये मेरा लाइनर, इसका थिकनेस 40 बहुत है। हाइट डिपेंड करता है आर्टिकल कितना बड़ा है उसके ऊपर फ्रेंड, तो 80 सफिशियंट है। दो होना चाहिए था, मैं एक ही बनाया, दोनों साइड चाहिए। मैं मिरर कमांड भी यूज कर सकता हूँ या दो ऑब्जेक्टिव बना लेता हूँ मैं। यहाँ से देखिए मैं मिरर कमांड का यूज़ करते हुए मैं मिरर करता हूँ और स्केच से बाहर आ जाता हूँ। हाइट मैंने 80 लिया है, 80 की जगह आप 100 भी ले लो, चलेगा, कोई इशू नहीं है। 100 मैंने ले लिया। अब मैं बनाता हूँ इंजेक्टर प्लेट फ्रेंड।
दो इंजेक्टर प्लेट रहेगा, पंद्रह पंद्रह एम एम का या दस दस एम एम का ले सकते हैं आप। मूव करने के लिए यहाँ थोड़ा सा जगह छोड़ के रखिए पाँच एम एम, क्योंकि ये इंजेक्टर हमेशा हर शॉट पे मूव करता रहेगा। यहाँ पे ये देखिए, कभी-कभी ऐसा कमांड एरर आ जाता है फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने इसका थिकनेस आपको दस एम एम या दस एम एम का प्लेट या पंद्रह एम एम का, सोलह एम एम का प्लेट ले लीजिए फ्रेंड। सेम इसके नीचे एक प्लेट और रहेगा, इसी का कन्वर्ट कर लीजिए फ्रेंड। और यहाँ से सोलह एम एम का दो प्लेट हो गया। इसके पीछे मास्टर प्लेट रहेगा फ्रेंड। ये देखिए मैंने एक मास्टर प्लेट लिया है, उसका मैं कन्वर्ट इन टीच कर लूँगा। कन्वर्ट इन टीच कर लिया मैं, और अब थिकनेस ले लूँगा और कितना, चालीस एम एम या तीस एम एम भी बहुत है, तीस एम एम। सेंटर में एक साठ का होल मार देंगे फ्रेंड। ये साठ का होल मैंने मार दिया फ्रेंड। साठ का होल होने के बाद 110 का चार पाँच एम एम डीप में मार देंगे गाइड के लिए। 110 या 100, 110, और यहाँ से आप पाँच एम एम डीप ले लीजिए।
ये देखिए मशीन क्लैंपिंग के लिए प्लेट हो गया। कभी कभी क्या क्लैंपिंग का जगह मशीन में क्लैंप करने के लिए नहीं है तो हम मशीन का होल्स भी मार देते हैं, ताकि जब भी मोल्ड लगे तो होल्स भी फिट हो जाता है, और नहीं तो क्लैंपिंग प्लेट ऑलरेडी का क्लैंपिंग प्लेट दे रखा है तो कोई इश्यू नहीं आएगा फ्रेंड। लेकिन फिर भी हम लोग एक होल्स मार के रखते हैं या स्पॉटिंग मार के रखेंगे तो कभी भी होल्स मार सकते हैं इन फ्यूचर। कभी भी होल आउट नहीं होना चाहिए फ्रेंड। ये देखिए मैं एक होल लेता हूँ 176, 172, जो स्टैंडर्ड साइज है मशीन का फ्रेंड 172 है, और 172, 105, 105, 172 divide by 2, 105। इसका मीटर करेंगे फ्रेंड। यहाँ से हम लोग होल विजार्ड में जाएंगे और यहाँ से एम टेन की जगह एम ट्वेल्व ले लेंगे। एम ट्वेल्व डीप जितना है रहने देंगे और उस पॉइंट को हम लोग सेलेक्ट करेंगे, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, या फिर हम लोग एक बना के मिरर भी कर सकते थे। This point, this point, this point, this point. ये मेरा मशीन का होल हो गया फ्रेंड। इसमें थ्रेड शो होना चाहिए। थ्रेड शो करने के लिए ड्रिल यहाँ शेडेड ओके है।
अब मुझे इस प्लेट से इस प्लेट को कनेक्ट करना है, जो कि यहाँ तक उसका बोल्टिंग आएगा। तो मतलब लंबा लेंथ बोल्ट डालेंगे फिक्स करने के लिए फ्रेंड, क्योंकि ये पीस, ये जो मेरा इंजेक्टर पीस है ये मूव करेगा, ये, ये और ये तीनों एक दूसरे में फिक्स रहेगा। तो सबसे पहले मैं जिस चीज़ में प्लेट काम करना है उसको आइसो करके ले लेता हूँ मैं। यहाँ से आप आइसो कर लो, आइसोलेट, इसको सेलेक्ट करो आप। यहाँ से आप लाइनर के सेंटर में कहाँ पे चाहिए आपको होल्स, वहाँ पे आप होल ले लीजिए। यहाँ से लेके यहाँ तक, और इसका मिरर भी करके रखिए आप, क्योंकि आपको दोनों साइड चाहिए तो मिरर के लिए हेल्प मिलेगा। एम टेन के लिए फ्रेंड एम ट्वेल्व रहना चाहिए आपको। कितना एटी सिक्स है, एटी फाइव, एटी फाइव। मैं मिरर कमांड का भरपूर यूज कर रहा हूँ फ्रेंड, आप भी करिए। आर्टिकल बहुत सिंपल तरीके से बन जाएगा। हर एक चीज़ आपको स्केच से बाहर जाना है, होल विजार्ड में जाइए, इसमें जाइए आप, नॉर्मल हेड क्लियरेंस, हेड एक एम एम डीप रहना चाहिए ताकि कभी भी लगे ना। बस आप सेलेक्ट करते जाइए friend, this, this, also this and this. ये देखिए ये मेरा होल्स हो गया। अब यही मेरा कहाँ पे आएगा, लाइनर। मैं लाइनर पे जाता हूँ फ्रेंड, होल्स लाइनर के सेंटर में होना चाहिए, जो कि नहीं दिख रहा है तो मैं उसको सेंटर में लाऊँगा फ्रेंड। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ये देखिए, यहाँ से आपको एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए, दिस टू दिस, और इस लाइन का मिड पॉइंट यहाँ पे है। और यहाँ से लेके लाइनर कहाँ पे है, यहाँ से लेके यहाँ तक लाइनर है। इसको आप इस पॉइंट को डिलीट करिए। मेरा शिफ्ट हो गया फ्रेंड। अब मैं क्या करूँगा कि जो लाइनर है उस पर होल्स मारूंगा, फ्री होल रहना चाहिए। दिस कन्वर्ट इन टीज, ये कन्वर्ट इन टीज, ये कन्वर्ट इन टीज, ये कन्वर्ट इन टीज, और आपको थ्रो ऑल कर देना है। ये कनेक्ट होएगा पंच होल्डर में। ये देखिए, मैं एक करूँगा, उसका मिरर कर दूंगा। डीप ज़्यादा नहीं होना चाहिए फ्रेंड। ये मेरा पंच होल्डर में होल्स हो गया। ये होल है वो मैं इसका मिरर कर देता हूँ।
ये देखिए, ये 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 कनेक्ट करेगा सीधा। मैं सब पार्ट को सेव कर लेता हूँ by name friend. Runner plate, runner plate, master plate, master plate one, next liner, next injector first plate, injector second plate, master plate two, अभी क्या इंजेक्टर के लिए फ्रेंड हम लोग जगह देख के देंगे, गाइड पिन के बाजू में होल्स रहेगा। देखिए कितने का हम लोग पिन डालने वाले हैं वो उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि हम लोग कितने का पिन डालते हैं। इंजेक्ट करने के लिए हम लोग उसको इंजेक्टर पिन बोलते हैं।
Eighty five one twenty seven. Mirror command के यूज करेंगे फ्रेंड। यहाँ पे हम लोग थ्रो ऑल कर देंगे। ये देखिए थ्रो ऑल कर दिए मैंने। एक, एक मिनट फ्रेंड, लैपटॉप डिस्चार्ज हो गया है, एक सेकेंड आप रुके रहिए। हाँ फ्रेंड, अब हम लोग वापस से शुरू करते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने सोलह का होल मार दिया, सेम वही होल इसमें आना चाहिए। तो यहाँ से इंजेक्टर प्लेट इसमें हम लोगों ने मारा है, यहाँ से हम लोग उसको कॉपी करेंगे। कॉपी बोले तो कन्वर्ट इन टीच करेंगे, किसमें इसको कन्वर्ट इन टीच करेंगे, किसको, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लो, इसको करना है। कन्वर्ट इन टीच हो गया फ्रेंड, थ्रो ऑल कर दीजिए आप। अब इस प्लेट में क्या करिए आप, स्टीपर प्लेट है, स्टीपर प्लेट में जो इंजेक्टर पिन आया है वहाँ पे आप टैप दे दीजिए, ताकि वहाँ पे जो पिन आएगा वो इधर से टैप हो सके। यहाँ पे this, this, this and this, कितने का टैप फ्रेंड? एम एट का सफिशियंट है या एम टेन का भी दे सकते हैं आप, कोई इशू नहीं है। एम टेन थ्रो ऑल ले लीजिए friend. This, this, also this and this. ये देखिए, अब मैं पिन बनाऊंगा फ्रेंड, इंजेक्टर पिन। मैं इसके स्केच को सेलेक्ट करता हूँ और कहाँ तक रहेगा फ्रेंड, यहाँ तक। तो यहाँ से लेके एक्सट्रूड कमांड का यूज़ करेंगे अप टू सरफेस का। दिस सरफेस एक्चुअली हाईलाइट नहीं हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे कि अप टू वर्टेक्स दिस, हाँ ये देखिए मेरा ये इंजेक्टर पिन है। इस होल से पॉइंट फाइव छोटा होना चाहिए क्योंकि मूविंग वाला पीस है। इस साइड से होल्स हो गए फ्रेंड। अब गाइड पिन की तरफ आते हैं। ये इंजेक्टर पिन हो गया, इसका नाम हम लोग देंगे injector pin. Injector pin same ऐसा रहेगा फ्रेंड। गाइड पिन यहाँ से स्टार्ट होता है गाइड पिन। आप पंच प्लेट पे जाइए, punch plate sorry punch holder plate पे जाइए। इसको मैं स्केच कहाँ पे करना है, इस पे करना है। पंच होल्डर कहाँ पे है आपका, पंच होल्डर ये है, यहाँ पे जाइए, दिस कन्वर्ट इन टीच करिए। कितना डीप है, ten M M, ten M M आप ले लीजिए। रिवर्स डायरेक्शन, देन स्केच करिए दिस फेस, देन क्या कन्वर्ट इन टीच, कहाँ तक जाना है आपको, स्टीपर तक, up to vertex this point को सेलेक्ट कर लीजिए। अब और छोटा कर लीजिए क्योंकि अभी इसके बाद बूश आएगा। इसका डायमीटर आई थिंक थर्टी है तो ट्वेंटी फाइव ले लीजिए आप। Offset this three M M, three M M का एटलीस्ट बुश रहेगा फ्रेंड। रिवर्स डायरेक्शन होना चाहिए था, ये कुछ एरर हो गया, इसकी वजह से मुझे इसको डिलीट करना पड़ेगा। और ऑफसेट कमांड पे जाइए, three M M reverse direction, three M M reverse direction, three M M reverse direction, three M M और रिवर्स डायरेक्शन। ये आपका गाइड पिन यहाँ तक रहेगा फ्रेंड। बाकी सब प्लेट में बुश आएगा। मैं बुश बनाने जा रहा हूँ फ्रेंड, इसको हम लोग गाइड पिन बोलते हैं, गाइड पिन। अब इस प्लेन का इसका ज़रूरत है, इसको मैं आइसोलेट करता हूँ। स्केच कन्वर्ट इन टीच का ऑप्शन यहाँ पे भी हम लोग यूज करेंगे। सबसे पहला ये, इसको मैं कन्वर्ट करता हूँ डीप टेन एम एम, स्केच अप टू सरफेस, और जितने का पिन रहेगा फ्रेंड उतने का हम लोग इसमें होल्स मार देंगे। जैसे 25 का लिया था तो 25 का, तो ये मेरा बुश बन जाएगा। ये मेरा बुश है फ्रेंड। ये देखिए, ये फॉर स्टीपर के लिए हो गया। ऐसा बुश मेरा क्यूटी के लिए भी रहेगा। बुश फर्स्ट। अब क्यूटी के लिए आते हैं फ्रेंड, क्यूटी के लिए भी बुश रहेगा। जो मैंने बुश लिया है मैं उसी का कन्वर्ट इंटीज करूँगा। कन्वर्ट नहीं हो रहा है फ्रेंड। ये है, ये है, आपको ध्यान से सेलेक्ट करना है फ्रेंड। या तो आप बनाने के लिए केवल आप साइज दे देंगे तो जो आपका लेथ का कारीगर है वो बना के देगा। दस एम एम डीप, देन आप सॉलिड दिखा दो एंड इसके बाद यहाँ पे हम लोग इसके इसके बीच में स्प्रिंग डालेंगे फ्रेंड, ताकि मेरा रनर ऑटोमेटिक गिरे। ये देखिए आप, मैंने रेफरेंस लाइन ले लिया। मैं स्प्रिंग डालूंगा 32 डाया का या 30 डाया का। यहाँ से 65, यहाँ से 130, mirror this to this mirror. मैंने स्प्रिंग के लिए जगह बना दिया। सेम यहाँ पे भी करेंगे, इस प्लेट में cavity प्लेट का कॉपी करेंगे। और डीप, डीप आपका 20 एम एम सफिशिएंट है। बीच में स्प्रिंग डालेंगे तो ट्रेवलिंग रहेगा, कभी भी पीस हटेगा तो अपने आप आपका, ये देखिए आपका mold रेडी हो गया है। अब बस हार्डवेयर इसमें डाल देना है। ये प्लेट और ये प्लेट कनेक्टेड होना चाहिए फ्रेंड। मैं दो को लेता हूँ, दो ही प्लेट का ज़रूरत है, तो सब लेंगे तो कंफ्यूजन होगा। दोनों को मैं आइसोलेट करता हूँ, बाकी सब हट जाएंगे।
ये देखिए, मैं दोनों को बोल्टिंग के थ्रू फिक्स करूंगा। एक सौ पच्चीस, हंड्रेड या one twenty, then mirror also this, mirror command, this to this, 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 about this, mirror यहाँ से about this. यहाँ से एक एम एम, ये देखिए मैंने बोल्टिंग का दे दिया ऑप्शन। इसको मैं हाइड करता हूँ। ये मेरा mold रेडी हो गया। अब मैं एक्सप्लोड व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए एक्सप्लोड। सबसे प्लेट कौन सा कौन सा प्लेट कैसे एक्स mold चलता है वो मैं दिखाता हूँ आपको।
ये देखो आपका मोल्ड रेडी है चार ग्लास का। ये देखिए आप, ये मेरा cavity plate, stripper plate, punch holder, punch, liner, injector, master plate, runner plate and also master plate. हम लोग इसको सेव कर लेंगे। मैं मोशन में थोड़ा करके देख लेता हूँ। ये देखिए स्टार्ट मोशन नहीं हो रहा है, नो इशू। एक्सेस अबाउट टेन सेकेंड की जगह फिफ्टीन सेकेंड कर देता हूँ मैं।
ये देखिए आप, पूरा mold रोटेट करके आपको दिखेगा। आप शेप कर सकते हैं, बना सकते हैं, आइडिया ले सकते हैं, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। फ्रेंड प्लीज़ आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, सीखिए। एक से एक मैं mold बना के आपको दूंगा, आपको बस सीखना है और कुछ नहीं, प्रैक्टिस करना है। कहीं पे भी कोई डाउट आए तो आप कमेंट कर सकते हैं, कांटेक्ट नंबर ले सकते हैं और कभी भी कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। कभी भी आप 24 घंटे में कभी भी कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा friend. So please friend like करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और फ्रेंडों फ्रेंड अपने दोस्त से आप शेयर करिए, क्योंकि बहुत बहुत ही अच्छा tutorial हम लोग बनाते हैं। बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड बनाने में। तो ठीक है फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए फ्रेंड बाय। प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। Okay bye friends.